बड़ी ख़वर ब्रेक नोस सामलिकर का आच कुईज यहां दोस्तों आपको बता दें क्या दिल्ली में जल्द हटेगा नेट कर्फियू डेडी एम की सुक्रवार को बैठक स्कूलों को खोलने पर भी फैसला संबब जानी पूरी जानकारी तो दोस्तों पूरी जानकारी मताएंगे इसलिए वीडियो के एंट तक देखना बिल्कुल भी स्कीप नहीं करना है दोस्तों वीडियो को सुरू करने स्पिल वुद का आपने हमारे यूटूब चैनल टैक कंपने हिंदों को सब्सक्रेब नीका है तो नुची लाल के मिले के हुए सब्सक्रेब बड़म पासी विडियो को दबा दीजिए तो चलिए दोस्तों वीडियो को सुरू करते हैं दिल्ली में कोरोना वैरस के कम होते मामलों के बीचे पावंदियों में कई धील दी जा चुकी हैं रोजाना दर्जे किये जाने बाले मामलों में आ रही गरावट के बाद अब राश्टे जासदानी दिल्ली में नेट करफियों हटाने की मांग भी चल रही है इन सब के बीच चार फरवरी सुक्रवार को एल जी अनिल बैजल की अध्यक्षा में दिल्ली आबदा प्रवंदन प्रादीकरंड की बर्चुवाल बैठक होई जीहां दोस्तों डीडी एम की बैठक में सी एम अर्विंदे केजरी वाल भी मौजूद रहेंगे सुक्रवार को होने वाली बैठक में नेट करफियों और स्कूल कॉलेज को खोले जाने को लेकर फैसला लिया जा सकता है जीहां दोस्तों साथिसाथ माप को बता दें कि उधर कोरुना के मामलों में कम होने के बीच बिविन बाजार संगों ने कहा है कि सरकार को अवि नेट करफियों हटाने के बारे में सोचना चाहिए क्योंकि इस से उनके कारोबार पर प्रती कूल प्रवाव पढ़ रहा है दिल्ली आफदा प्रवंदन प्रदीकरन डीडी एम ने पिछले हफते एक बैठक में दुकानों को सम विसम आदार पर खोलने के नियम और सबताहांद के करफियों को हटाने का फैसला किया था जी हां दोस्तों और सातिसाथ दोस्तमाप को बता दें कि बैठक के दोरा निरने किया गया था कि राष्ट राजदानी में रात्री कालिन करफियों अभी जारी रहेगा जी हां दोस्तमाप को बता दें कि दिल्ली में अभी दुकाने सुबह दस बजे से रात आट बजे तक दुकान दारों को कहना है कि दुकान बंद करने के समय को बड़ा देना चाहिए सरोजनी नगर मीनी मार्केट एसोसियेशन के अध्यक्ष असोक रंदावन ने कहा है कि 10 बजे से रात 8 बजे तक के समय से बास्तम में बैस्तिरिक महमारी और पिर्तिवंदों से पहले से प्रवा किया गया है तो दोस्तों कर वीडियो पसंदा यूट वीडियो को लैक और सिर्कन ना भूलें और रोजन ऐसे ही नीनी बोड़ देखने के लिए आप हमार रुटूप चैनल टेक कंपने हिंदों को अभी सब्सक्रेब कर लिए जो पासी विलेकों को दबा दीजिए जी हां दोस्तों आप सभी को अपना कीमती समय देनी के लिए धन्यवाद आपका दिन अति सुब हो